तो चलिए आज बनाते हैं बच्चों का मनपसंद चीजी Bread Pocket, जो ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होगा, जिसे बच्चे तो क्या बड़ों को भी खूब पसंद आएगा। इसे बनाने के लिए पैन में एक चम्मच ऑयल डाल के गरम कर लेंगे और इसमें प्याज डाल के हल्का सा इसे सौते कर लेंगे।
और फिर इसमें गाजर, कॉर्न, शिमला मिर्च के साथ हल्दी, लाल मिर्च, नमक डाल के इन सारी सब्जियों को एक साथ मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे चलाते हुए इसे हल्का सॉफ्ट होने तक पकाएंगे।
और जैसे ही ये सॉफ्ट हो जाए इसमें आलू का चोखा डाल करके इसे चलाते हुए दो तीन मिनट तक इसे पकाएंगे।
और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें टमाटर सॉस, मेयोनीज और आधा चम्मच सोया सॉस डाल के इन सबको मिक्स कर देंगे। और जब ये अच्छे से सारी चीजें मिल जाए तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक बोल में ट्रांसफर कर देंगे। ठंडा हो जाने के बाद इसमें खूब सारी चीज और ऑर्गेनो डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिला देंगे।
मेरे घर में तो इस रेसिपी के सब दीवाने हैं, आप भी एक बार इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। आपके घर में भी इस रेसिपी के सब दीवाने हो जाएंगे। अब ब्रेड के कॉर्नर को कट कर लेंगे और इसे बेल लेंगे। तो आप जब भी इस रेसिपी को बनाएं तो ब्रेड को ताजी लीजिएगा, वरना ये बेलते समय न फट जाएगी। और जो चीज मिक्सचर बना के रखा था, एक चम्मच इसे ब्रेड के बीचों बीच रख के इसके चारों तरफ मैदे की स्लरी लगा देंगे और फिर ब्रेड को फोल्ड करके इसे हल्का हल्का हाथों से दबा देंगे और फिर एक फोर्क की मदद से इसे इस तरह से चारों तरफ से डिजाइन बना लेंगे।
और फिर Bread Pocket को मैदे की स्लरी में डिप करके इसे ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेंगे। अब ये Bread Pocket फ्राई करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप चाहें तो इस टाइम पे इस Bread Pocket को एयर कंटेनर में डाल के फ्रिज में एक हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं। और बस जब जी चाहे इसे निकालिए, इसे डीप फ्राई या फिर एयर फ्राई कर सकते हैं। तो कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा।